क्या आप भूत प्रेत और आत्माओं पर विश्वास करते हैं? क्या कभी आपके या आपके किसी पहचानवाले ने किसी घटना का जिक्र किया है? अगर नहीं तो ये सच्ची कहानी आपके रौंगते खड़ी कर देगी. आपने भी कहीं बार ऐसी बहुत सी जगा के बारे में सुना या दीखा होगा जहां दूर दूर तक कोई इनसान नहीं भटकता है. क्यूकि वहाँ रहने वाली प्रेत आत्माओं किसी को भी आने ही नहीं देती है. आज हम आपको भारत की एक ऐसी ही भूतहा जगा के बारे में बता रहे हैं जो सालों से खंडर पड़ी है यह जगा है है हैदराबाद का खेरताबाद साइंस कॉलेज खेर्दाबाद का साइंस कॉलेज सालों से बंद है और अब तो इसकी इमारत किसी भूती ही फिल्म के डाक बंगले से कम नजर नहीं आती खंडर बन चुका है धरबाद का खेर्दाबाद साइंस कॉलेज पहले यहां के शांदार साइंस कॉलेजों में शुमार होता था काफी तादाद में दूर दरास के हिलाकों से बच्चे यहां पढ़ने आते थे मगर अब यह बंध है भूतों के खौफ में लोगों का ऐसा कहना है कि अब यहां सिर्फ भूत प्रेथी रहते हैं कॉलेजों में भूत है या नहीं इसका खुलासा ना कोई इनसान कर पाया है ना विज्ञान हाँ यह सच है कि पहले यहां इनसान पढ़ा करते थे मगर अब यहां भूतों का विज्ञान पढ़ाया जाता है यह साइन्स कॉलेज ऐसी जगा है जहां आकर हमारी सोचने और समझने की शक्तियां खतम हो जाती है क्योंकि यहां हम पर डर और खौफ हावी होने लगता है आपके मन में यह सवाल उठ सकता है कि आखिरकार यह साइन्स कॉलेज भूतों का घर कैसे बन गया तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिर इस इमारत का रहस्य क्या है इतियाज बताता है कि पहले इस कॉलेज में हजारों बच्चे पढ़ते थे पुरे वक्त यहां चहल पहल रहती थी कहते हैं कि जब किसी वज़ा से यह साइन्स कॉलेज बंद हुआ तब उस वक्त जाच के लिए लैब में रखी गई डेड बॉडिस को डिस्पूज नहीं किया गया था उन्हें वहीं छोड़ दिया गया था और जोरान अचानक आसपास के लोगों को यहां से अजीब गरीव आवादे सुनाई दी किसी ने भूद देखने का दावा किया तो किसी ने चुड़ैल हाला कि ऐसा कोई भी दावा सावित नहीं हो सका इस इमारत को खंडहर में तबदील करने के लिए यह वाए काफी थी खुद बखुद यहां डर पैदा हो गया लोगों ने आना जाना छोड़ दिया यहां तक की कॉलेज को बंद कर दिया गया हां मगर सरकार ने इस कॉलेज की चौकिदारी के लिए एक बंदा रखा और यहां से लिखी गई और खौफ की एक और इबारत कहते हैं अगले ही दिन उस चौकिदार की अजीबो गरीब तरीके से मौत हो गई उसकी लाज कॉलेज में ही पड़ी मिली चौकिदार की लाज मिलनी थी कि लोगों का खौफ और शक दोनों पक्का हो गया सब ने यह कहना शुरू कर दिया कि उस चौकिदार की हत्या भी यहां के भूतों की वज़ा से हुई हाथसे के बाद से आज तक इस कॉलेज में किसी ने भी जाने की कोशिश नहीं की अब यहां सन्नाटा पसरा रहता है इस तरह देखते ही देखते ही यह कॉलेज खंडर में तब्दिल होना शुरू हो गया अब तो यहां के लोगों का कहना है कि अब जो भी इस कॉलेज में जाता है वो फिर वापस नहीं लोटता सब जानते हैं विज्ञान भी मानता है कि ये दिमागी वहम के अलावा कुछ नहीं मगर फिर भी लोग खौफ में रहते हैं सिर्फ खौफ नहीं बलकि ऐसी जगाओं को टूरिज स्पॉट बना दिया जाता है और ये बहुत साधरन चीज है क्योंकि हमारे देश में डर बिकता है